आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि हम gimp की मदद से किसी भी फोटो का बैकग्राउंड कैसे चेंज कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आप देख सकते हैं कि मेरे पास दो इमेजेस हैं, एक सिंपल इमेज है और जो दूसरी इमेज है वो है एक बैकग्राउंड। हम सिंपल इमेज पे एक नया बैकग्राउंड सेट करेंगे। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, फाइल पे जाना है। फाइल पे जाने के बाद ओपन पे क्लिक करना है और आपको बैकग्राउंड इमेज सेलेक्ट कर लेनी है, जो भी बैकग्राउंड आप यूज़ करना चाहते हैं। मैं अपने फोल्डर में जाके बैकग्राउंड इमेज सेलेक्ट कर लूँगा। उसके बाद जिस फोटो का आप बैकग्राउंड चेंज करना चाहते हैं उसे ओपन कर लीजिए। फाइल पे जाके ओपन एज लेयर, ध्यान रखिएगा ओपन एज लेयर्स पे क्लिक करना है। उसके बाद इमेज सेलेक्ट कर लेनी है जिसका आप बैकग्राउंड चेंज करना चाहते हैं और उसे ओपन कर लेना है, ओपन एज लेयर। आप इसका साइज चेंज कर सकते हैं। साइड में आपको दिखाई दे रहा है स्केल टूल, इसे सिलेक्ट करें और अपनी इमेज का सिलेक्ट कर लें जिसका साइज चेंज करना चाहते हैं और उसे बैकग्राउंड के बराबर कर सकते हैं अगर आप करना चाहते हैं तो। और उसके बाद स्केल पर क्लिक कर दीजिए, आपकी इमेज की स्केल हो चुकी है। उसके बाद आप आपको सिलेक्ट करना है scissor tool, scissor select tool और अपनी इमेज को कट कर लेना है जितनी इमेज को आप यूज़ करना चाहते हैं। मैं इमेज को सिलेक्ट कर रहा हूँ, जितनी इमेज को आप यूज़ करना चाहते हैं उसे सिलेक्ट कर सकते हैं और उसके बाद एंटर प्रेस करना है। एंटर प्रेस करने के बाद आपको जाना है सिलेक्ट और उसके बाद इन्वर्ट पे क्लिक कर देना है। आपको नज़र आएगा कि आपकी जो जिस इमेज का बैकग्राउंड चेंज करना चाहते हैं उसके साइड में चलती हुई लाइनें नज़र आएंगी। फिर आपको जाना है रबड़ पे। रबड़ पे जाने के बाद आप इसका साइज चेंज कर सकते हैं। यहाँ से मैं साइज का इंक्रीज कर रहा हूँ और आप लास्ट टाइम सेलेक्ट करने में थोड़ी गलती हो गई थी। जब आप सेलेक्ट करके एंटर प्रेस करेंगे तो आपको फोटो पर ऐसी चलती हुई लाइनें नजर आएंगी जब आप फोटो को सिलेक्ट करके एंटर प्रेस करेंगे तो। उसके बाद जाना है सिलेक्ट पे और कर देना है इन्वर्ट। आपको चलती हुई लाइनें नजर आएंगी फोटो की साइड में। फिर रबड़ को चूज करना है, ब्रश का साइज आप इंक्रीज कर सकते हैं और उसके बाद आपको जिस भी फोटो को बैकग्राउंड चेंज करना चाहते हैं उसे आप मिटा सकते हैं और आप देखेंगे कि आपकी फोटो का बैकग्राउंड चेंज हो चुका है।
जो आपकी नई इमेज बन चुकी है इसे सेव करने के लिए आपको जाना है फाइल पे, फिर जाना है एक्सपोर्ट पे, एक्सपोर्ट एज पे क्लिक करना है। एक्सपोर्ट एज पे आप इसका जो भी नाम देना चाहें दे सकते हैं और आप कहीं पे भी सेव कर सकते हैं। मैं डेस्कटॉप पे सेव कर रहा हूँ, उसका नाम दे रहा हूँ बैकग्राउंड डॉट जे पी जी और एक्सपोर्ट पे क्लिक कर दूंगा मैं। और फिर दोबारा से एक्सपोर्ट पे क्लिक करना है और फिर आपको नज़र आएगा कि आपकी फ़ोटो का जो बैकग्राउंड है वो चेंज हो चुका है और नई फ़ोटो आपके पीसी में सेव हो चुकी है।